मशकार दोस्तो आज की वडियो बात करेंगे हम 12 जून की आज सुबत की मुक्य खबरों के बारे में और पिछले कल करोना वाइरस के प्रदेश में किने मरी जाएं और 393 लोगों की देश में करोना वाइरस से अभी तक मृत्यू हुए अगर बल की बात करे दुनिया की बात करे तो 45,666 केसिज अभी तक पूरी दुनिया में करोना वाइरस के पहुँच चुके है और डेथ मृत्यू 4,222 सजा लोगों की हो चुके है और लॉकडाउन के त्विश्वी और ओवरलार केटरगेरी में स्टार्ट में रेंक की हासिल और साथी में मैं आपको बताना चाहता हूँ मांचल में करोना के 21 नए मामले पूलिस कर्मी के पॉजटिव आने पर SP ऑफिस बंद रहा है त्योंकि हमार उजाला ख़वर है यूजपेपर की उसके क लेस्ट इबार्ट में बहुत बड़ा कुला सकी है हमाचल में जुलाई और अगस्त में भी बंद रहेंगे नीजी होटल और रेस्टोरेंट होटल कर्मियो और होटल मारीकों पे छोड़ा फैसला सरकार ने क्रोना संकट में हमाचल की वादियों में शूटिंग को बेता को बगाया जा सकता है करोना संकट के बीच बसों में सफर करने लगे लोगों के लोग बढ़ने लगी अक्यूपैंसी माचल में नहीं होगा नहीं सड़कों और पुलों का काम के इंदर ने प्रोजेक्ट बेजने से किया साप साप इनकार अब हमाचल प्रदेश में नहीं 265 लोगों की रिपोर्ट नेगटिव आई है 287 रिजल्ट अभी आने वाले हैं आ जाएंगे जो और परसन पॉजिटिफ 470 लोग अभी तक कोरोना वाइरस से पॉजिटिफ आए गए और जिसमें से 19 केस कोरोना वाइरस के पिछले कर लिया है माइग डिटिड आउट केसी बहार रिलाज करने के लिए 11 लोग गए हैं और एक्टिव केसी इन स्टेट 117 केसी एक्टिव है और यहां पर जो कि आईसोलेशन में और पिछले कल जो कि 26 लोग डिस्चार्ज भी हैं हॉस्पेटल से रिकवर्ट पेशेंट तो यहां पर दोस को और सिर्मव जी ले से एक और सिर्मलाव जी ले से करोना वाईरस का केस आएं जो के कुल हम बात करोना वाइरस के करने तो पिछले कल बिस्तार से करोना वाइरस से ठीक भी हो चुके और 8 5001 लोगों के विद्या देश में मृत शुके और पिछले कल 393 लोगों की कुरोना वाइरस से देश में मौत हुई है और यहां पर आप स्वारी जो कि स्टेट वाइज आंकड़ा है उसे देख सकते हैं जो कि सबसे ज्यादा केसी महाराष्ट्रा से आये फ्रेक्त मिलाडू दिल्ली और यहां पर आंदर प्रदेश चम्मू यहां पर तिलंगाना देख सकते हैं आसाम यहां पर पूरी के पूरी जितनीगे स्टेटस से उन सभी कामकड़ा यहां पर सबसे कंसी कि में है फिलाल 13 वाइनटैस यहां पर हैं 10 केसिई और यहां पर देखें बाल मैं अगर बात करें तो कुरोना वार्ण वार्स सब्सक्राइब करें और यहां पर देखिए सबसे ज्यादा केसी पिछले कल ब्राजील से है जो कि दूसरे नमबर पर करते हो भारत ठीटे नमबर से चौत आ चुका है अगर हम बात करें अब रश्या को तो अचार केसी जाएं तो यहां पर दो तीन अजार केसी ज्यादा आ रहे हैं भारत को तो यहां पर भारत को कम से कम 45 दिन लग सकते रश्चिया को पेचाड़ते वो अगर 10,000 केशिश डेली भारत में आते अगर यसे 20 या 30,000 केशिश जाते तो भारत रश्चिया को जल्दी जल्दी 20 या 25 तिन में पेचाड़ देगा अगर इतने दस घजार की करीब भारत में केशिश आते रहे तो भारत चौथी पोजिशन पे बना रहेगा कम से कम 40 से 45 दिन तक शाय तब तक कुछ आंकड़ों में इंप्रूवमेंट हो जाए जिसमें से आंकड़े घट जाए क्योंकि अगर भारत में स्वास्ते विभाग में थोड़ा सा सरकार अच्छे से करेंगी और स्वास्ते विभ हो रही है प्रति दिन 300 से 3500 लोगों की मृत्य हो रही है तो तीस तिन में नौ या दस चाहर लोगों की और मृत्य हो सकती है जो कि मृत्य उदर आंकड़ा है वो बढ़ सकता है हलांकि आपको जो कि यांके केसिस के अधार पे देखा जाए तो वो कम है चुँंकि भारत में इतने ज़्यादा केस आ रहे उससाब से जो कि डेथ रेशो है अगर सो केसि में से देखा जाए या कि दो लोगों का बड़ जो अबरॉल देखा जा रहा है जहां पर 8501 लोगों की अभी तक मौत हुई है देश में वहीं पर यह मौत फिर ज्यादा हो जाएगी क्योंकि एक बड़ जो कि केसीज है जो कि आंकडों में अगर हम यहां पर बात करें बिदावर परसेंटेज को छोड़के अगर कि कितने लोगों की मिरती कौन से कंट्री में सबसे ज़्यादा हुई है तो वो फिर भारत में यहां पर हो सकता है जो कि यहां पर ब्राजिल और USA के बाद यहां पर पढ़ सकता है और भी यहां पर आप स्टैट्स देख सकते है और पर मिल्यून टेस्टर कितना हुआ है सांकड़े में जो कि बल्डो मेटर वेबसाइट से यहां पर लिया गया है हिमाचल परदेश में लॉकडाउन के बास स्कूल शुरू होते ही छातर पढ़ेंगे हैपिनेस करिकूलम दिल्ली सरकार के बाद यहां पर हिमाचल सरकार ने भी फैसला लिया यहां पर देखे जो कि शिक्षा वोड हिमाचल परदेश है उन्होंने यह साप साप कर दिया कि ह हैपिनेस करिकूलम को जब चटी क्लास से ग्यारों क्लास तख माचल परदेश में पढ़ाए जाएगा और परदेश से बाहरा और कंटेनमेंट जोन में फंसे छात्रों की परिक्षा नहीं लेगा सेन्टर इंवर्ष्टी जो कि यहां पर कांगड़ा है तो यहां पर साप सा प्रदेश भर में विरुवार को कुरोना की 21 मामले आए और साथ में यहां पर देखिए एस पी ओफिस उनना को अगले आदेश तक बंद कर दिया गया है यह मांचर पुदेश में दूसरी गटना हो चुके इससे पहले मांचर पुलिस मुख्याले को भी बंद कर दिया गया था विजलेंस का खुलासा प्रित्वी ने पुर्द निदेशों को दी थी 50,000 की गूस मांचला के लेंदेन पर जारी जानकारी नहीं दे रहा है प्रित्वी सियां फर्म के लिए काम करता था इसके मालिक जी एस कोली से भी कोबीड की वज़े से पूछतात नहीं हो सकी ऐसा इसलिए क्योंकि उसे होम क्वारंटीन रखने के लिए कहा है और मांचल में जुलाई और अगस्त में बंद रहेंगे नीजी होटल और रेस्टोरेंट सरकार ने जो की मांचल में जुलाई और अगस्त में नीजी होटल और रेस्टोरेंट बंद रहेंगे टूरिजम इंड़ेस्ट्री स्टेक यहां पे जो की एसोशेशन महिंदर सिंग ने कहा है कि जो की उन प परदे पर जो कि बॉलिवूड है और दशाना चाता है, डीजे के शोर से बगाया जा सकता है, टीडी दल, डॉक्टर दीपी का सूथ का ये कहना है, रिखिस्तानी टीडी दल किसानों का सबसे प्राचिन शत्रू है, जो हमेशा से ही फसल पादन के लिए एक बड़ा खत्रा रहा है, यह एक प्रबासी कीट है, इसमें सामुवी क्रूप में सेकडू किलोमेटर तक उन्ने की क्षमता होती है, यह मध्यम बड़े अकार के होते हैं, और इसको अब जो कि डीजे है, उससे बगाया जा सकता है, और कोई भी बाद या यह अंतर आप अगर बजाएंगे, तो उससे भी यह भाग सकता है, उसके शोर सराबे से, क्रोना संकट के बीच बसों में सफर करने लगे, हिमाचल के लोग बढ़ने लगी, अक्योपेंसी जो कि बसों में स्वारियां के संख्या बढ़ने लगी है, क्रोना संकट के बीच सरकारी बसों में सफर करने वाले लोगों की संख्या में जाप होने लगा है, गर से कारेलिया और एक जिले से दूसरे जिले में जाने वाले लोगों की संक्या एक जून में परिजन इसे बाएं शुरू हुई थी लंबे रूटों में स्वारियों का आंखड़ा पिछले एक सब्ता के मुकाबले अधिक बढ़ा आये और 10-15 हो गई है और वहीं किसी रूट पे 30 चालियां स्वारियां भी सोचल डिस्टेंसिंग के साथ जा रही है मौजुदा समय में 3300 बस में से 1150 बस ही परदेश में आर भीजने से माना कर दिया है सरकार को निर्देश दिये हैं कि ले पुराने और सालों से लंबित बड़े प्रोजक्ट के कारे प्रात्मिकता से निप्टाये जाएं इसके पीछे केंदर ने तर्क दिया है कि देश में क्रोना से निमने को क्रोड़ों रुपे खर्च हो रह हैं ऐसे में इस साल सड़कों पुलों की सेल्फ नहीं भीजी जाएंगी